हेलो फ्रेंट्स माइब जन्सु कुमार्षिक और यू वाचिंग अंशु क्रेटिव हमारे और आपके चैनल पर हम दोनों का स्वागाथ दोस्तों दोस्तों आज हम बात करने के लिए हैं फ्लाइज ब्रिक के बारे में यह एक most important topic है क्योंकि दोस्तों फ्लाइज ब्रिक को ले से confusion इतनी सारी है कि जिसके आज भी लोग जो है अच्छी कॉलिटी की फ्लाइज ब्रिक मिलती भी है ना तो नहीं लगाते हैं वहां पर रेड ब्रिक ही लगाते हैं मगर मैं यहां कहना चाहूंगा सीधे सीधे सब्दों में अगर आपको अच्छी कॉलिटी का फ्लाइज ब लेकिन थोड़ा सा पहले हम रेड ब्रिक के बात कर लेते हैं यहां पर यहां पर बात क्या आ जाती है जो है उसका इतना ज्यादा कटा होने लगया है ब्रिक बनाने के लिए जैसे कारण साथ सॉइल पॉलिटी डहने लग गया है और स्वाइल से बनने कारण जगे-जगे प इस कारण से गर्वर्मेंट भी इशेट करने लगी है और आने वाले टाइम ने हो सकता है कि आपको रेड ब्रिक हो पूरी तरह से बंद करवा दिया जाए घर बनाने के लिए यह सच बात है कि आने वाले टाइम पे रेडब बंद करवा जाए बहुत सबाते स्टेट आज इ use कीजिए यह हमारे एंवायरमेंट के लिए अच्छा है इंवायरमेंट मेंफ फाइदा होता है अब है अक्ट तो मैं आलावर् mph यूम करते हों इसम सब्सक्राइब किया है मटलब कि राक जो कि आपके व्लिष्ट और बहुत साइच निकल लेवाली राओ को इसमें यूस किया जाता है और फ्लाइब बहुत होती है बहुत हल्की होती है जिस तो हवा पॉल्यूटी प्रेशित करने लगाती है और यह बहुत ज़ाद benefit है यह जो है आपका strength में durability में आपके red brick से पहुंच ज़दा होती है lightweight होती है और इसमें क्या होता है इसका proper according to shape and size जो होता है वो बहुत uniform होता है अच्छे क्योंकि एक अच्छे mold में बनता है और एक अच्छे uniform shape and size होने के कारण benefit क्या होता है इसको जो हम इस brick work करते हैं तो ऐसे में इसमें जो क्या होता है प्लस तर भी हमें फिप्टी पॉसेंट बचता है और यह बहुत ज़्यदा अच्छा होता है कि दूस्तों इसमें क्या होता है या तो सैंड या फिर इस्टों डर्स तीशे कंटेंट समें होता है और यह और यहां पर लाइम जो इसके मिलावट होती है इस करण से इन सब को मिला करके यहां पर बनता है अब मैं मैंने जैसे कि इसमें बेनेफिट बताया है यह हाइड डूरेबिल्टी होती है इसकी बहुत ज़्यदा मजबूत होता है स्ट्रेंट में अकॉर्डिंग प्लस लाइट वेट होता है अगर आप ज्या क्या होगा आपका जो दिवार काफी हलकी नहीं होगी मजबूत ही पूरी होगी लेकिन क्या होगा कि आपका घर में जो दवाव च्छत के पर दवाव है वो कम हो जाएगा और जिस कारण से च्छत दवाव कम होने करण घर आपका बहुत लंबे टाइम तक टिका रहेगा इसका फाइदा क्या होता है कि आपका बहुत ज्यादा जब आग लग जाती है बहुत ज्यादा लग जाती है तब ही इसमें कोई फरक पड़ता है बांकि जल्दी इसमें कोई आग का फरक नहीं पड़ता है यह भी एक बैनेफिट है फ्लाइजबरिक का प्लस इसमें वाटर में क्या होता है यह जो है अपनी शम्तास से बहुत जैदा पानि सोक गदे लेकिन प्र Ones से क्या होता है कि इसमें सीपे जाने की प्रॉब्लम बिल्कुली कम होती है संभावना बिल्कुली कम होती है पानी कम सोकने के कारण इसमें एक बनेफिट और है कि अगर यह पानी कम सोकता है तो इसमें आपको बार-बार जो है तराही करने की प्रॉब्लम भी नहीं है एक बार और च्छत पर बहुत कम लोड लगा और जिस करण से आपका च्छत और टाइम तर लॉंग टाइम तो बना रहेगा तो और बाकी काफिए कर रिफूजन होती है कि यह कॉस्टली हो जाता है रेड ब्रिक से तो यह भी मैं क्लियर कर देता हूं कि रेड ब्रिक से काफी सस्ता कंगी हो गई है according to Fliars brick और वैसे भी मैंगी हो गई है रेड ब्रिक तो यहां पर आफ फ्लाइयस ब्रिक का जो option है यह बहुत बेटर option है यह और भी किसी ब्रिक से मैं यहां तक ही कहूंगा को एसी सी ब्लॉक जो है वो भी अच्छा option है आपका रेड ब्रिक से बट यहां पर इन सब में मैं सबसे बेटर मानता हूं fly-ass brick को A.C.C. block भी बहुत अच्छा है लेकिन एफ फ्लायस brick यूज़ करोगे एक छोटे घर के लिए बात कर रहा हूं एक बहुत बड़े building के लिए तो मैं A.C.C. block ही recommend करूँगा लेकिन आप अगर आपको अभी भी confusion है लगे कि दिखन्ट होने करान यसमें टुकम अब यह चाहिए तो इसलिए आप इसको चनिह कर सकते हैं तो इन सब बात तो को जरूर ध्यान रखे उसके तो फ्लाइज लगरिक का लाइक से हर एक डिसलाइक से सब कुछ से मोटिवेशन मिलता है और कोई दिल में कमेंट हो कोई भी दिल में कोशन उठ रहा हो तो कमेंट बोक्स में लिए चाहें तो इंस्टाग्राम पे फॉलो करें नए हैं तो निचे लाग बटन आगे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी भूलें आपका हर एक जो भी हमारे चनल पर क्लिक है उससे हमें मोटिवेशन मिलती है आपके हर एक क्लिक से तो इसलिए दोस्तों आए वीडियो को पूरा देखें उसके बाद कोशन पूछें काफी बार क्या होता है लोग वीडियो पूरा नहीं देखते हैं और कोशन पू सकते हैं चाहे तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके वहां पर भी कमेंट करके जरूर पूछे मैं वहां पर जबाब आपको जरूर दूँगा जय हिंजय वार जल्दी मिलते हैं अगली और नोशन वीडियो